एक बार भगवान विष्णु गरुड़ पर बैठे शिवजी से मिलने जा रहे थे। कैलाश पहुंचकर विष्णु जी भगवान शिव से मिलने चले गए और गरुड़ को द्वार पर ही रुकने के लिए बोला। अपने स्वामी की बात मानकर गरुड़ देव द्वार पर ही रुक गए। तभी उनका ध्यान वहां बैठी एक छोटी सी चिड़िया पर गया। चिड़िया देखने में जितनी सुंदर थी उतनी ही चंचल भी। उसकी हरकतें बार बार गरुड़ देव का ध्यान अपनी ओर खींच रही थी। गरुड़ देव उसकी तरफ देखते हुए मुस्कुरा ही रहे थे कि तभी वहां यमराज आ गए। अंदर जाने से पहले वो कुछ देर द्वार पर रुके और बहुत ही अजीब तरह से उस चिड़िया को घूरने लगे। गरुड़ समझ गए कि यमदेव उस चिड़िया को इतने आश्चर्य से देख रहे हैं, मतलब इसका अंत पास ही है। लगता है कैलाश से वापस जाते समय वो इसे यमलोक ले जाएंगे। यमदेव तो शिव जी से मिलने अंदर चले गए, लेकिन गरुड़ देव को ये चिंता खाए जा रही थी। उन्हें चिड़िया की मासूमता पर दया आ गई और उसकी जान बचाने के लिए उन्होंने उसे अपने पंजों में दबाया और कैलाश से हजारों मीलों दूर जंगल में एक चट्टान के ऊपर छोड़ दिया। अब मन ही मन वो इस बात से बहुत खुश हो रहे थे कि अब इस प्यारी सी चिड़िया की जान बच जाएगी। गरुड़ देव वापस आए तो देखा यमराज कैलाश से वापस जा रहे हैं। उनसे रहा नहीं गया और उन्होंने यमदेव को रोककर उनसे पूछा ही लिया, प्रभु आप उस मासूम चिड़िया को इतने आश्चर्य से क्यों देख रहे थे? यमदेव ने कहा, गरुड़ उस चिड़िया की मृत्यु निकट थी, पर वो कैलाश में नहीं, यहाँ से बहुत दूर एक जगह पर होनी थी। मैं यही सोच रहा था कि ये छोटी सी चिड़िया इतनी जल्दी उड़कर हजारों कोस दूर कैसे जाएगी, पर अब वो यहाँ नहीं है। इसका मतलब वो वहाँ पहुँच चुकी है जहाँ उसकी मृत्यु होनी थी और अब तक उसकी मृत्यु हो भी चुकी होगी। गरुड़ देव को खुद के किए पर बहुत पछतावा हुआ, क्योंकि वो स्वयं उस चिड़िया को वहां छोड़कर आए थे। लेकिन वो इस बात को समझ चुके थे कि किसी भी जीव की मृत्यु का समय तो तय होता ही है, साथ ही उसका स्थान भी पहले ही निश्चित हो चुका होता है। आप सबके साथ चतुराई कर सकते हैं, लेकिन मृत्यु के साथ नहीं। आपको बता दें, यमदेव सूर्य देव के पुत्र है। इनकी माता का नाम संज्ञा है। जीवों की मृत्यु लाने वाले देवता यमदेव यमलोक के राजा है और इसीलिए इनका नाम यमराज है। यमदेव को दक्षिण दिशा का दिक्पाल भी कहा जाता है, यानी कि दक्षिण दिशा की देख रेख की जिम्मेदारी भी इन्हीं के पास है। इसीलिए मृत्यु के समय शव को दक्षिण दिशा में ही रखा जाता है। मृत्यु के बाद सबसे पहले मनुष्य यमलोक ही जाता है। वहां चित्रगुप्त उस प्राणी के कर्मों का हिसाब करते हैं। कर्मों के हिसाब के बाद ही यमराज ये तय करते हैं कि उसे नर्क मिलेगा या स्वर्ग।